नमस्कार, मैं राधिका जैन आपको गाजर के कुछ फायदे बताना चाहती हूँ कच्ची गाजर को भोजन से पहले और भोजन के बाद चबा चबा कर खाने से मन्दागनी और अजीर्ण जैसे रोगों से मुक्ति मिलती है एक कप गाजर करस, एक कप निबू करस और दो चम्मत शुद्ध शहत मिलाकर सुभा के समय पीने से कबज की समस्या दूर होती है पीलिया ग्रस द्रोगी को गाजर करस, पालक करस और संत्रे करस तीनों सौसो ग्राम मिलाकर दिन में तीन से चार बार दें आठ दिनों तक निमित सेवन कराने से पीलिया जैसा जटिल रोग चला जाता है प्रति दिन सुभा बिना कुछ खाय पिए 100 ग्राम गाजर की रस में जरा सा सिंधा नमक डाल कर पीने से मस्तिश्क और हिरिदय दोनों को बल मिलता है गाजर में बीटा कैरोटिन सबसे ज़्यादा पाया जाता है जो हमारी त्वचा को सेहत मन रखता है गाजर का जूस पीने से चेहरे की जुर्या दाग धब्बे आदी दूर होते हैं गाजर का जूस पीने से आखों की रोशनी भी बढ़ती है गाजर में विटामिन A होता है यह हमारी हड्डियों और दातों को मजबूत बनाता है इसमें फाइबर की मात्रा बहुत होती है जिससे पेक अच्छे से साफ होता है डाइरिया के लिए तो गाजर का जूस बेस्ट है गाजर को बिना चिले खाने से इसमें मौजूद मिनरल्स, सोडियम, सलफर, पोटेशियम का पूरा फायदा मिलता है और ये सब मिनरल्स गाजर के चिलके के नीचे होते हैं ये लो कैलोरी फूड होता है जो कैलोरी कॉंशिस लोकों के लिए अच्छा है ये वेट लॉस करने में भी मदद करता है गाजर में एंटियोक्सिडेंट होता है जो हमारी बोडी के सेल्स को नश्ट नहीं होने देते गाजर खाने से ब्लड ट्रेशर भी कंट्रोल में रहता है तो ये तो थे गाजर से मिलने वाले फायदे और कुछ अचोक नुस्खे आशा करती हूँ कि आप अपनी अच्छी सेहत और सुन्दर्ता के लिए इन नुस्खों को जरूर अपनाएंगी मैं राधिका जैन आपकी अच्छी सेहत की काम न करती हूँ